Assalamu alaikum student. I hope you will be fine. Today we will start chapter 2 measurement. Measurement means the process of finding the size and amount is called measurement or the action of measuring something is called measurement. Measurement हमारे डेली लाइफ में एक अहम रोल प्ले करता है। हम अपने दिन की शुरुआत जो है वो भी मेजरमेंट से ही करते हैं। यानी हम उठते हैं, हम टाइम देखते हैं, यानी ये भी एक तरह की हमारे पास मेजरमेंट है टाइम की। इसी तरीके से हम जब किसी शॉप पे जाते हैं, अगर हमें शुगर लेनी है तो हम उसे शॉपकीपर से शुगर मांगेंगे तो वो अपने बैलेंस के ज़रिए, जिसके पास एक फ़िज़िकल बैलेंस होता है, उसकी हेल्प से हमें वो शुगर मेजर करके दे देगा। इसी तरीके से अगर हम मिल्क लेने शॉप पर जाते हैं तो वो मिल्क वाला अपने ग्रेजुएटेड सिलेंडर की मदद से हमें उस मिल्क की मेजरमेंट करके दे देगा। इसी तरीके से अगर हम कोई कपड़ा लेने किसी शॉप पर जाते हैं तो उस शॉपकीपर से अगर हम जो कपड़ा मांगेंगे तो उसके पास जो स्केल होता है उसकी मेजर, उसकी मदद से वो हमें वो कपड़ा मेजर करके दे देगा। तो इट मीन्स मेजरमेंट हमारे लाइफ में एक अहम रोल प्ले करता है। और मेजरमेंट मीन्स यानी किसी भी चीज़ को नापना, किसी भी चीज़ की मेजरिंग करना या किसी भी चीज़ की, किसी भी क्वांटिटी की साइज़ और अमाउंट की जो है फाइंड करना हमारे पास मेजरमेंट कहलाता है। और फिज़िकल क्वांटिटी मीन्स वो क्वांटिटी जिसको भी हम फिज़िकली मेजर कर सकते हैं वो हमारे पास फिज़िकल क्वांटिटी कहलाती है। यानी जो चीज़ फिज़िकली एग्जिस्ट कर रही है और उसकी जो हम मेजरमेंट करें वो हमारे पास फिज़िकल क्वांटिटी कहलाती है। साइंटिस्ट ने फिज़िकल क्वांटिटीज़ को टू ग्रुप्स में डिवाइड किया है। एक कहलाती है फंडामेंटल क्वांटिटीज़ और एक कहलाती है ड्राइव क्वांटिटी। फंडामेंटल क्वांटिटी वो बेसिक क्वांटिटी होती है जिसको कि हम मेजर कर सकते हैं। नॉर्मली साइंटिस्ट ने लेंथ, मास और टाइम को जो है फंडामेंटल क्वांटिटीज़ Physics में कहा गया। फर्दर साइंटिस्ट ने सेवन ऐसी क्वांटिटीज़ बताई जो कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़ कहलाती हैं। तो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ वो बेसिक क्वांटिटी होती है जिसको कि हम फिजिकली मेजर कर सकते हैं और वो हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़ है। सेकंड क्वांटिटी जो है वो ड्राइव क्वांटिटी कहलाती है। ड्राइव क्वांटिटी वो क्वांटिटीज़ होती हैं जो कि फंडामेंटल क्वांटिटी से मिलकर बनती है, फंडामेंटल क्वांटिटी से ड्राइव करके बनाई जाती हैं। बेसिकली ये क्वांटिटी डिपेंडेंट होती है फंडामेंटल पे और जो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ होती है वो इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज़ होती है। तो it means quantities two type की होती हैं, एक होती है फंडामेंटल क्वांटिटीज़ और एक होती है drive quantities. Fundamental basic quantity और ड्राइव जो कि बेसिक क्वांटिटी से ड्राइव करके बनती है।
नेक्स्ट टॉपिक है unit. The factor which describe or express the physical quantity is called unit. Means unit का मतलब क्या होता है कि यूनिट हमारे पास फिजिकल क्वांटिटी को डिस्क्राइब करने के लिए एक फैक्टर होता है। फॉर एग्जांपल, आप कोई चीज़ परचेस करते हैं, अगर आप शॉप पर जाके कहते हैं कि मुझे मिल्क दे दें, अब मुझे वन मिल्क दे दें, अब उस वन मिल्क का मतलब क्या है, वो आपको वन के जी मिल्क दे या वो आपको वन मीटर दे या वन आपको वन सेकेंड दे, इसके लिए आपको उसका यूनिट बोलना ज़रूरी होता है। तो यूनिट हमारे पास वो फिज़िकल क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए, डिस्क्राइब करने के लिए एक फैक्टर मौजूद होता है। अब हम ये जानते हैं कि हमारे हाँ जो हम लेंथ की मेजर करते हैं, लेंथ की मेजर के लिए जो हम यूनिट यूज़ करते हैं वो हमारे पास होता है मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर। इसी तरह मास के मेजरमेंट के लिए हम ग्राम्स यूज़ करते हैं, किलोग्राम्स यूज़ करते हैं, मिलीग्राम्स यूज़ करते हैं। तो यूनिट बेसिकली किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को एक्सप्रेस करने के लिए, डिफाइन करने के लिए एक फैक्टर होता है जो कि यूनिट कहलाता है। यूनिट को टू ग्रुप में डिवाइड किया गया है। ये क्लासिफिकेशन जो है वो टू टाइप्स की होती है यूनिट की। एक होती है फंडामेंटल यूनिट और एक होता है ड्राइव यूनिट। जो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए यूनिट यूज़ किया जाता है वो हमारे पास कहलाता है फंडामेंटल यूनिट, और जो ड्राइव क्वांटिटीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए यूनिट यूज़ किया जाता है वो हमारे पास कहलाता है ड्राइव यूनिट। अब फंडामेंटल क्वांटिटी जैसे कि लेंथ है हमारे पास, जैसे कि मास है, जैसे हमारे पास टाइम है, ये सब हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़ और उनके यूनिट होते हैं। अभी हमने ये बात डिस्कस की है कि फंडामेंटल जो है वो सेवन क्वांटिटीज़ होती हैं जो कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़ होती हैं, जो कि इंडिपेंडेंट क्वांटिटीज़ होती है। अब यहाँ आपको ये बताया जा रहा है कि वो सेवन कौन कौन सी फंडामेंटल क्वांटिटी है। सबसे पहले आपके पास जो फंडामेंटल क्वांटिटी है वो है टाइम, जिसको स्मॉल टी से डिनोट किया जाता है, और टाइम का यूनिट जो होता है वो सेकंड होता है और उसको एस से डिनोट किया जाता है। सेकंड फंडामेंटल क्वांटिटी है लेंथ, जो कि स्मॉल एल से डिनोट करते हैं। इसका यूनिट होता है मीटर और इसको मीटर का जो सिंबल होता है वो स्मॉल एम होता है। थर्ड फंडामेंटल क्वांटिटी जो हमारे पास होती है वो होती है मास, इसको स्मॉल एम से डिनोट किया जाता है, और इस मास का जो फंडामेंटल यूनिट है वो होता है किलोग्राम, जिसको कि केजी से डिनोट किया जाता है। नंबर फोर्थ फंडामेंटल क्वांटिटी है जो हमारे पास कहलाती है amount of substance, small N से इसे डिनोट करते हैं। इसका यूनिट होता है मोल, और इस मोल को जो इस यूनिट के सिंबल को जो डिनोट किया जाता है वो मोल से किया जाता है, एम ओ एल।
फिर फंडामेंटल क्वांटिटी है वो हमारे पास कहलाती है थर्मोडायनामिक्स टेम्परेचर और इसको कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। और इसका यूनिट होता है यानी टेम्परेचर को हमेशा कैल्विन में मेजर किया जाता है, जिसको कि के से डिनोट करते हैं। सिक्स फंडामेंटल क्वांटिटी जो है वो है इलेक्ट्रिक करंट <clears throat> जिसको कि स्मॉल सॉरी जिसको कैपिटल I से डिनोट करते हैं। और करंट का यूनिट हमेशा एम्पेयर होता है और उस एम्पेयर को हम कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। सेवन फंडामेंटल क्वांटिटी या बेसिक क्वांटिटी हमारे पास होती है ल्यूमिनस इंटेंसिटी। उसे म्यू से डिनोट करते हैं, यूनिट होता है उसका कैंडला और उस यूनिट को सी डी से डिनोट किया जाता है। स्टूडेंट्स, अभी आपने ये पढ़ा है कि ड्राइव क्वांटिटीज़ वो क्वांटिटीज़ होती हैं जो फिजिक जो फंडामेंटल क्वांटिटी से ड्राइव होकर बनती हैं। और इसी तरह ड्राइव यूनिट्स वो यूनिट्स होते हैं जो फंडामेंटल यूनिट से ड्राइव होकर बनते हैं। अब यहाँ आपको कुछ ड्राइव क्वांटिटीज़ और उनके यूनिट्स बताए जा रहे हैं। देखिए, सबसे पहले ड्राइव क्वांटिटी हमारे पास है स्पीड। स्पीड का सिंबल v होता है और स्पीड का यूनिट है मीटर पर सेकेंड और उसका सिंबल होता है एम स्लैश एस। अब यहाँ देखें ड्राइव कैसे हुआ। अब यहाँ स्पीड में हमें नज़र आ रहा है मीटर पर सेकेंड। मीटर हम जानते हैं कि मीटर किसकी मेजरमेंट होती है, लेंथ की, या लेंथ को हम मीटर में मेजर करते हैं, जो कि कौन सी क्वांटिटी है, फंडामेंटल। सेकंड टाइम का यूनिट है और टाइम का टाइम जो है वो भी एक फंडामेंटल क्वांटिटी, यानी दो फंडामेंटल यूनिट से मिलकर हमारे पास जो यूनिट बना मीटर पर सेकंड वो कहलाया ड्राइव यूनिट। इसी तरीके से हमारे पास सेकंड क्वांटिटी है एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन को स्मॉल ए से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी मीटर वही लेंथ की मेजरमेंट जो कि फंडामेंटल है। सेकंड टाइम का यूनिट होता है जो भी फंडामेंट जो कि फंडामेंटल है, तो it means दो फंडामेंटल यूनिट से मिलकर जो हमारे पास यूनिट बना वो भी हमारे पास ड्राइव यूनिट कहलाया, जो कि एक्सेलरेशन का यूनिट मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। इसी तरह वॉल्यूम, वॉल्यूम को वी से हम डिनोट करते हैं और इसका हमारे पास यूनिट है क्यूबिक मीटर। अब मीटर जैसे कभी आपको समझ में आ गया होगा कि मीटर कौन सा फंडामेंटल यूनिट है, लेंथ की मेजरमेंट के लिए इसे यूज़ किया जाता है। एक और ड्राइव क्वांटिटी हम कंसिडर करते हैं फोर्स। फोर्स को कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं और फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन, और ये न्यूटन बराबर होता है, सॉरी इस न्यूटन का सिंबल होता है कैपिटल एन, और ये कैपिटल एन बराबर होता है के जी एम पर एस स्क्वायर, यानी kilogram metre per second square. अब किलोग्राम भी फंडामेंटल यूनिट है किसका, मास का।
ठीक है, मीटर फंडामेंटल यूनिट है किसका? लेंथ का। और सेकंड फंडामेंटल यूनिट है टाइम का। यानी तीन फंडामेंटल यूनिट्स मिलके जो हमारे पास एक यूनिट बना, जो कि फोर्स का यूनिट है न्यूटन, जो कि हमारे पास कहलाएगा ड्राइव यूनिट। इसी तरह हमारे पास एक और यूनिट, एक और क्वांटिटी है प्रेशर। प्रेशर को कैपिटल पी से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट होता है पास्कल। पास्कल को पी स्मॉल ए से डिनोट करते हैं, जो कि इक्वल होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यानी न्यूटन के अंदर भी हमने अभी देखा कि केजी भी है, मीटर भी है, सेकंड भी है, ठीक है। और पास्कल का यूनिट है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब मीटर भी हमें नज़र आ रहा है किसका यूनिट है, लेंथ का। तो प्रेशर का यूनिट जो है वो भी उन फंडामेंटल यूनिट से ड्राइव होकर बना। इसी तरह वर्क, इसको डब्ल्यू डब्ल्यू से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट होता है जूल, और joule equal to newton multiply metre, यानी मीटर भी हमारे पास कैसा यूनिट है, फंडामेंटल यूनिट। तो इट मीन्स वर्क का यूनिट भी फंडामेंटल यूनिट से ड्राइव होकर बना, जो कि कहलाया ड्राइव यूनिट। इसी तरह चार्ज, चार्ज का हम स्मॉल क्यू से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट होता है कूलम, और कूलम बराबर होता है A multiply S, A means ampere और एस मीन्स सेकेंड। यानी एम्पेयर किसकी मेजरमेंट होती है, करंट की मेजर करने के लिए जो यूनिट के यूज़ किया जाता है वो एम्पेयर होता है, और टाइम की मेजरमेंट के लिए जो यूनिट यूज़ किया जाता है वो सेकंड होता है। तो A multiply by S equal to C, यानी कि जो चार्ज का यूनिट कूलम है वो भी फंडामेंटल यूनिट से मिलकर बना और जो कि हमारे पास कहलाया ड्राइव यूनिट। तो इट मीन्स ड्राइव यूनिट वो यूनिट होते हैं जो फंडामेंटल यूनिट से ड्राइव होके बनते हैं, और फंडामेंटल यूनिट्स अभी हमने पढ़ा है कि सेवन क्वांटिटीज़ फंडामेंटल होती है और उस सेवन के क्वांटिटीज़ के सेवन यूनिट होते हैं जो कि फंडामेंटल यूनिट्स कहलाते हैं।